ओम गरिंग गरिंग श्रीक लक्ष्मी बासु देवाई नमहाई आज दो जुलाई दो हच्जार चौपिस कृष्ण पक्ष एकादसी बिक्रमी संबत है आज मंगलवार का दिन है अगर कोई शुबकार्य करना चाहते हैं तो राहुकाल का समय जरूर नोट कर दे इस समय कोई शुबकार्य न करे आज राहुकाल तीन बच कर चौवन मिनट सायंकाल से पाच बच कर उन्चालिस मिनट सायंकाल तक रहेगा नक्षत्रों की बात करें तो आज गिर्टिका का योग है आज चंद्रमा मेशराशी में तिन रात में संचार करेंगे तो आईए जानते हैं दो जुलाई दोहज़ार जोवीस मंगलबार का राशी फल बिस्तार से मेशराशी बालों को कारोबार में सफलता मिलेगी और सौभग्य भी साथ देगा इस कारण आप खुलकर खरीदारी करेंगे कारेच्षित्र में आप इमानदारी से काम करना चाहेंगे इससे भविश्य में आपको लाव होगा आमदनी बढ़ने से परिवार वाले भी खुश नजर आएंगे रिश्वराशी आर्थिक मामलों में तकदीर आपका साथ देगी स्थाबित कारोबार का पिस्तार होगा तृपख्षिय साजेदारी करने की इस्थित्व बनेगी लेकिन नेजी संबंधों के मामले में तृपख्षिय रिष्ते अनुकूल साबित नहीं होंगे आपको संसादन जुटा कर आपकी आर्थिक इस्थिती को सशक्त करना चाहिए तभी रुत्वा बरकरार रख सकेंगे कारेशेतर में चोरी होने की आशेका है इसलिए स्ततर्क रहें मिथुन राशी आपने पहले से ही जो उम्मेदे संजोकर रखी है या फिर आप जैसा चाहर है होंगे उनका पूरा ना होने से आप प्ताश हो सकते हैं कारेश थल पर आपको कुछ परिस्थानियों का सामना करना पड़ सकता है लेकिन कठिन बक्त में प्रिश्चिक राशी का व्यक्ति आपकी मदद करेगा करकराशी कार शेतर में आप हिवा लोगों को पृत्साहित करने में सफल रहेंगे आपकी पुत्री करियर के मामले में स्वतंत रूप से फैस्था लेने वाली है सावधान रहें कि आपके परिवेश से जुड़े चालाग दोस्त आपकी उदारता का फाइदा उठाना चाहते हैं करियर में सफलता से मन खुश रहेगा सिंगराशी दूसरों के साथ अपक्षाइन न रखें बरना आपको संघर्स करना पड़ेगा खास तोर पर कारिस्थल पर आपको किसी के साथ भावनात मन जुड़ाव से बचना चाहिए यही नहीं आप स्वाइन को बोजही भी महसूस करेंगे वेवसाइक मामलों में फैसले लेते वक्ष आपको सुष पस्ट सोच से काम करना होगा सहजता और तेजी के साथ कई मुद्दों का सफलता पूरुबक सामाधान करेंगे शिखर पर पहुँचने के लिए हर संभब परयास करें कन्याराशी आपके परिवेश में तेजी से बदलाव हो रहे हैं नए अवसर सामने आएंगे कामियाबी पाने के लिए हर संभब परयास करेंगे एक तरफ तो आप कुछ बातों से स्वेंग को आहत कर रहे हैं और दूसरी तरफ भावनाओं को आप छिपाना भी चाहते हैं कारियस्थल की चुनोतियों का दाफ उठाएं तुलाराशी जिन्दगी ने आपके समक्ष एक खाली कैनवास रख दिया है और अब इस कैनवास पर चित्रों को पेंट आपको ही करना है अतीद के एक दोर की समापती हो रही है और एक नया दोर शुरू होने वाला है जैसे ही आप वैबसाहिक पर योजना को पूरा कर लेते हैं वैसे ही आप हलका वो तनाव रही महसूस करेंगे नए अबसरों को सामना करने के लिए तैयार रहें बिश्चिक राशी विभिन शक्सियतों के बीच आप अलग छाप छोड़ने में सफल रहेंगे नीजी वा वैफसाइक मामले में उरजावान होकर साहस का परिचाह देंगे आप असंभव से दिखने वाले कारियों और चुनतियों से रूप रू होंगे और उनका समाधान निकाल कर ही दम लेंगे खुल कर खरिदारी करने से आपका मासिक बजट बिगड़ सकता है अपने मुल्यों सिधानतों पर अमल करे स्वेंग के प्रती इमानदार रहें धनुराशी जिन्दगी जो भी घटनाएं आपके समक्ष पेश कर रही है उनका वरबूर लुफ उठाएं तब ही आप अतित के अपराद बूद नकारात्मक बिचारों आदिप को खुला सकेंगे अगर नकारात्मक बिचारों को दूर करने की कोशिश नहीं की गई तो फिर भावनात्मक रूप से दुखी होंगे कारिस्थल में सूज बूझ कर फैसला लें मकर राशी आपके दृष्टी कोन में भी नयापन चलकेगा आप बदलाओ के एक महत्वपून मुहाने पर हैं ध्यान की गहराईयों में जाए तो कारिस्थल की चुनोतियों को पार कर पाएंगे अच्य धिक भावुकता से बचे कारिस्थल पर आपको नए अफसर मिलेंगे इनका उप्योग समझधारी के साथ करें भावुक होकर फैसला लेने से बचना चाहिए कुम्भराशी अतित और भविश की योजनाओं में ना डूपकर आप बरतमान में रहें और हर लम्हे का आनन्द उठाएं अगर आप सचेत नहीं रहें तो आपके साथ से एक सुनहरा मौका निकल सकता है या फिर आप एक शांदार नीजी अनुभब से पंचित हो सकते हैं नौकरी का नया अफसर मिले तो आपको इस पर बिचार करना चाहिए मीन राशी लोगों से संबाद स्थापित करने का वक्त है बैबसाइक और रचनातमक शेत्रों से जुड़े लोगों के साथ संपर्त स्थापित करें हम लोग अस्थित के चमतकार के ही अंग हैं इसलिए हींता ग्रंथी अत्वा स्रेश्चता ग्रंथी से ग्रस्त होने की जरूरत ही नहीं है मी जी वो बैबसाइक मामनों को आप बिलक्षन धंग से और रचनातमक प्रबिर्ती से अंजाम देंगे तो ये था दो जुलाई दोहच्जार चौपिस मंगलवार का राशी फल इसतार से ईश्वर सबका कल्यान करें